हालो स्टूडेंस इस यूर न्यू फॉन एक्टिविटी वाटम मेलन विद बर्ड आपको बर्ड यूज करने हैं अकर आपके पास बर्ड ना हो तो आप किसी भी मैट स्टिक पे कॉटन इस तरह से फोल करके लगा सकते हैं आपको दो वाटर कलर यूज करने हैं रेट और क्रीम और सर्कल के लिए हाफ सर्कल यूज करने हैं सबसे पहले हमें थ्री सर्कल शाहिए अलग-अलग शेप के एक बिग सर्कल एक स्मॉल एंदेन उससे स्मॉल सर्कल सबसे पहले हमें एक बिग सर्कल रॉ करेंगे इस तरह से वैसे तो हमें हाफ सर्कल यूज करना है पर पहले हम इसे पूरा फॉल सर्कल ले लेंगे लाइक दस और नेक्स सेमी अगें उससे थोड़ा चोटा सर्कल इस तरह से लेंगे और हम इसे ड्रॉ कर देंगे लाइक दिस और थर्ड वन इस लाइक दिस इस तरह से ड्रॉ करने के बाद अब हम नीचे सेंटर में एक लाइन ड्रॉ करेंगे विद हेल्प आफ स्केल इस तरह से हम स्केल यूज करके लाइन ड्रॉ कर लेंगे अब नीचे वाला पूशन जो है वह हम एरेज कर देंगे हमें सरफ हाफ सरकल चाहिए और इस तरह से हम इसे एरेज कर देंगे एरेज करने के बाद यह आपको कुछ ऐसा मिलेगा हम इसे टर्न कर देते हैं लाइक दिस टर्न करने के बाद सबसे पहले हम इसकी आउपलाइन करते हैं विद अ हैल्प ऑफ ब्लेक स्केच्च पेल न चΟ्छ Kr लग प्रभ भाद से टर्न कर देता बाद कर देता हैं यह लाद ब्लेक स्केचर अपको कर देता हैं झाल झाल जाल झाल इसमें स्मॉल स्मॉल वाटर ड्रॉप्स डॉल करेंगे झाल इस तरह से ड्रॉप करने के बाद अब इसे फल करेंगे जहां भी आपको इसको फेल करना है अच्छे से अब यह सब फिलो चुका है लाइक अब हम बर्ड का यूज करेंगे सबसे पहले हम बर्ड यूज करेंगे उसको पानी में हलका सा डिप करेंगे और इस तरह से सबसे पहले हम ग्रीन कलर यूज करेंगे ग्रीन कलर लेकर हम इस तरह से डब करेंगे अब यह जो हम बर्ड बर्ड पानी में बर्रीन क्टलब यूज यह जो हम लेकर हम वह बर्रीन कलर माझंगे अब यह जो हम पांब यह जो हम आप्र रड रड्ट झाल इस तरह से आप ग्रीन कलर जो है सचे से फिल करेंगे जहां भी आपको थोड़ा ब्लांक लगे वहाँ से इस तरह से डिप कर देंगे like this then now और वी यूज़ रिड कलर सेम वैसे ही कॉटन बर्ट को जो कि इसकी सेकेंड साइड है हम उसी को यूज़ कर रहे हैं और उसे हम हलका सा पानी में डिप करेंगे पहले इस तरह से यह मैंने पानी में डिप किया है एं दिन रेड कलर लेंगे और इस तरह से कि डप करेंगे कि अवाग। कि जञे देंगे कि अवाग। कि अवाग। कि अवाग। झाल झाल पति इस तरह से डपकिया and now the watermelon with bird is ready keep breakfast at home, thank you